सोलन में 17 माई को राहूल गांधी की रैली का आयोजन होने वाला है इस रैली को कॉंग्रिस राष्ट अध्यक्ष राहूल गांधी संबोधित करेंगे रैली को लेकर शहर में तयारियां शुरू हो चुकी है SPG ने भी सोलन में डेरा दाल दिया है सोलन में 17 में इको राहूल गांधी की रैली का आयोजन किया जा रहा है इस रैली को कांग्रिस अध्यक्ष राहूल गांधी संबोधित करेंगे रैली को लेकर शहर में तयारियां अरभ हो चुकी है SPG ने सोलन में डेरा डाल लिया है इस रक्षा की देश्टी से एती हातम कदम भी उठाये जा रहे हैं पुलिस मैदान में त्यारियों को लेकर कांगरेस नेता और कार्य करता दिन रात कार्या में जूटे हुए हैं और रैली को सफल बनाने का परियास कर रहे हैं सोलन जिला कांगरेस परवक्ता मुकेश शर्मा ने बताया कि परचार के अंतिम दिन 17 में को राहुल गंदी रैली को संबोधित करेंगे और कार्या करताओं में जोश वरेंगे चुनाव परचार के अंतिम दिन आयोजेते रैली कांगरेस के लिए टर्निंग पॉइंट साबित होगी क्योंकि इस रैली का असर समूचे हिमाचल में दिखेगा और कांगरेस इस रैली को बब्ब्य और सफल बनाकर बाचपा की रैली को उचित जबाब देगी कांगरेस के राष्टिये अध्यक्ष माननिय श्री राहूल गांदी जी 17 मई को सुबा 11 बजे सोलन के पुलिस ग्राउंड में एक विशाल जनसावा को समोधित करेंगे ये हमारा सोभाग्य है शिमला संसितिक शेत्र के लोगों का कि चुनाव परचार का आखरी दिन है 7 वे चरण का जो चुनाव परचार है वो 5 बजे ठम जाएगा और उसी दिन माननिय जो हमारे अध्यक्ष है कांगरेस के उन्होंने अपना किम्ती समय निकाला है शिमला संसितिक शेत्र के लिए तो हमें उमीद है कि ये जनसभा जो है बहुत बढ़िया तरीके से जो है मैनेज होगी और इसकी लहर पूरे हिमाचल में जाएगी और चारों सीटे कांगरेस पार्टी जीत कर माननिय राहूल गंदी जी की जोली में डालेगी भातिय जनता पार्टी की भी माननिय मोदी जी की यहाँ पर जनसभा हुई थी उनका भी जो ठोटो ग्राउंड की जो खुद की कपैसिटी है वो 15-20,000 लोग से जादा वहाँ पर लोग नहीं आते हैं और जो पुलिस ग्राउंड है उसका भी सेम यही सेनेरियो है कि वहाँ पर भी 15-20,000 लोग जो है वो कंफर्टेबली आपाते हैं तो कॉंग्रेस पार्टी भी जो है ये लेकर चली है कि हम जो है उनसे बढ़िया रैली यहां पर करेंगी अगर बीजेपी कह रही है कि उनकी बहुत बढ़ी रैली यहां पर हुई है तो कॉंग्रेस पार्टी इसका जबाब उनसे बढ़िया रैली करकर दिखाएगी तो ये था आज अगर कारेकर फिर आज रोंगे नई गती विदियों के साथ आप बने रहिए एच्टुडे के साथ नमस्कार